बेंजोइक एसिड स्टार्ट किए थे, जिसमें हमने कहा था कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो होंगे एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा देंगे और डोनेटिंग ग्रुप जो होंगे वो एसिडिक स्ट्रेंथ को कम कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने ऑर्थो इफेक्ट देखा था कि ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड जो आपका बेंजोइक एसिड होगा वो हमेशा ज्यादा एसिडिक होता है। तो इसमें हमने एग्जांपल्स देखे थे और रीजन की बात भी आपने की थी कि क्या कारण क्या है इसका। तो आपने कहा था देखो एक तो चेलेशन होता है जैसे नाइट्रो वाले केस में हो गया, दूसरा आपका इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है जब O H C O double H के साथ जुड़ा होता है तो acidic strength intramolecular hydrogen bonding की वजह से बढ़ जाती है। तीसरा हमने आपको रीजन बताया था कि एस I R effect. अब एस I R effect में क्या होता है देखो, अगर आप एस I R effect की बात करो तो थर्ड आपका कारण था एस I R effect. आप ये बताओ जब आपके पास सी डबल ओ एच है, ओ एच, यहाँ सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा है, ये जब एच प्लस रिलीज करेगा तो क्या बनाएगा, सी ओ ओ माइनस और साथ में इधर सी एच थ्री है। तो ये जो नेगेटिव चार्ज है, अच्छा आपका जो सी ओ ओ माइनस है ये किस तरह का इफेक्ट होता है, माइनस एम ग्रुप होता है,
यस सर.
ठीक है। अब आप ये बताओ माइनस एम ग्रुप है ये, तो माइनस एम ग्रुप का काम क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन रिंग से क्या करेगा,
सर विड्रॉ करेगा।
विड्रॉ करेगा। अब आप सोचो कि ये रिंग से इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है, ऑलरेडी उस पर नेगेटिव चार्ज है, तो अगर ये विड्रॉ करेगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी ना,
यस सर, कम हो जाएगी।
हो जाएगी नॉर्मल केस में। लेकिन जब एस I R effect आएगा तो रेजोनेंस यानी मीजोमेरिक इफेक्ट कम हो जाएगा, जितना ज्यादा एस I R effect आएगा मीजोमेरिक इफेक्ट उतना कम हो जाएगा। यही तो होता था S I R effect में, ये दूसरे प्लेन मतलब प्लेन से बाहर जाने लग जाएगा तो जो रेजोनेंस कॉन्जुगेशन जो है वो खत्म होने लग जाएगा, तो जो भी इफेक्ट आ रहा है रेजोनेंस या मीजोमेरिक का वो भी कम होने लग जाएगा।
yes sir.
तो आप ये बताओ जब माइनस एम की तरह ये बिहेव कर रहा है तो स्टेबिलिटी कम हो रही है इसकी सी ओ ओ माइनस की, क्योंकि उस पर नेगेटिव चार्ज है और, और ये खींचेगा जब अंदर से तो इस पर और नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा, इस वजह से स्टेबिलिटी कम होगी, तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी इसकी क्या हो जाएगी, कम हो जानी चाहिए।
कम हो जाएगी सर।
हाँ, लेकिन जब आपका सी एच थ्री आ गया तो C S three S I R effect कराएगा, इसके प्लेन को जो है रिंग के प्लेन से बाहर लेके जाएगा। अब ये जितना ज्यादा प्लेन से बाहर जाएगा, या आप कह सकते हैं जितना ज्यादा S I R effect show होगा, अंदर से इलेक्ट्रॉन उतने कम बाहर आएंगे और स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी, तो।
आपकी सर वॉइस कट जा रही सर।
सही है क्या?
यस सर वॉइस बार बार लैग कर रही है। कट जा रही है।
वॉइस लैग कर रही है।
हाँ सर इंटरनेट प्रॉब्लम वाली वॉइस क्रैक कर रही है सर।
ओके, नेट स्पीड कम आ रही होगी। आज कितना तारीख है?
सिक्स है सर।
सिक्स है सर।
फाइव जी लगा रखे हैं, देखो ये है फाइव जी की स्पीड, उसके बाद भी। अभी ठीक है ना?
हाँ सर अभी सही है सर।
अभी सही आ रही है।
ओके, बीच में जहाँ पे आए तो आप बता दीजिएगा, हम दोबारा स्टेटमेंट बोल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो एस I R effect की वजह से ये जो सी ओ ओ माइनस है, ये बेंजीन रिंग के प्लेन से बाहर जाएगा और मीजोमेरिक इफेक्ट हो जाएगा कम, मतलब ये बाहर इलेक्ट्रॉन ज्यादा विड्रॉ नहीं कर पाएगा, तो स्टेबिलिटी ज्यादा आएगी एज कंपेयर टू अगर हम ऑर्थो पे जोड़े हैं, मेटा पे जोड़ दो या पैरा पे जोड़ दो, तो इन तीनों के कंपैरिजन में यहाँ पे स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा आएगी, क्योंकि मीजोमेरिक इसका खुद का क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सही है?
तो मेसोमेरिक सर कम क्यों हो रहा मतलब हट जा रहा है इसलिए।
हाँ सर।
हाँ, एस I R effect याद नहीं है क्या? Due to S I R effect,
तो वो बल्कि ग्रुप वाला।
हाँ, minus M group of, minus M of C O O minus क्या हो जाएगा, डिक्रीज करेगा। इससे क्या होगा, which increases stability of conjugate base, और जब स्टेबिलिटी बढ़ेगी कॉन्जुगेट बेस की तो इससे क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगी एसिडिक स्ट्रेंथ। तो अब अभी आपको क्लियर है कि आखिर ऑर्थो जो है वो ज्यादा एसिडिक क्यों हो रहा है। तो पहला तो एस I R effect है जो सबसे ज्यादा मेजर फैक्टर होता है कि जितना ज्यादा एस I R effect लगेगा वो नेगेटिव चार्ज उतना कम इस पे डेवलप कर पाएगा, मतलब कम खींचेगा रिंग से। आपको पता है कि हम तो यही चाहते हैं ना, अगर नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी चाहिए हमें तो हमारा पर्पज है कि नेगेटिव चार्ज कम हो जाए ना कि बढ़ जाए। तो यहाँ पे तो बढ़ रहा है माइनस एम जो है, अब माइनस एम इफेक्ट अगर कम हो जाता है तो डेफिनेटली उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, और स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो ये हमारा कॉन्जुगेट बेस है, तो हम कहेंगे कि एसिडिक स्ट्रेंथ इसकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब एक OH वाला था, ये देखो यहाँ पे आप कहोगे सर यहाँ तो एस I R effect होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा एस I R effect? क्योंकि ये नॉन बल्की ग्रुप है।
हेलो,
Yes sir.
OH जो होता है, OH, NH2, ये नॉन बल्की ग्रुप की कैटेगरी में आते हैं। एटम्स हैं जैसे हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम, और हमने लिखा था OH, NH2, फ्लोरीन, ये सब के सब आपके नॉन बल्की ग्रुप में आते हैं। तो इनकी जो स्टेबिलिटी आती है वो इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी हो जाती है, इस वजह से इसका ज्यादा एसिडिक करेक्टर आ जाता है। ठीक है, मतलब कॉन्जुगेट बेस फाइनली कैसे भी करके स्टेबलाइज होना चाहिए, तो ये स्टेबिलिटी आ जाती है, इस वजह से आपका क्या होता है, एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। तो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड किसी ना किसी कारण से आपका क्या हो जाएगा, ज्यादा एसिडिक हो जाएगा, कोई ना कोई फैक्टर वहां पे आएगा, तीनों में से कोई ना कोई फैक्टर। एसआईआर इफेक्ट तो परमानेंट है ही अगर आपका, अ, OH और NH2 और फ्लोरीन नहीं है तो। इनके अलावा जो है आपके सब में आएगा ही, अगर सारे बल्कि ग्रुप होते हैं। और फिर उसके अलावा हाइड्रोजन इफेक्ट, मतलब हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से भी हो सकता है, या फिर हम कह सकते हैं कि जो आपका पहला फैक्टर था चिलेशन भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, जैसे नाइट्रो में। तो नाइट्रो में एक चिलेशन, ये तो सबसे ज्यादा बहुत अच्छी स्टेबिलिटी यहाँ तो आ जाएगी। क्यों? देखो चिलेशन की वजह से भी स्टेबिलिटी आ रही है और दूसरी स्टेबिलिटी किसकी वजह से आ रही है बताओ, एसआईआर इफेक्ट की वजह से भी आ रही है।
S I R इफेक्ट भी सर।
तो दोनों यहाँ पे आ रहे हैं तो यहाँ तो और ज्यादा स्टेबिलिटी हो जाएगी। तो इस तरह से हम कहेंगे कि एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है ऑर्थो की बढ़ जाती है। मतलब रीजन क्या है ये आप याद रखें ना रखें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट आपको एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए कि एसआईआर मतलब जो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड होता है वो ज्यादा एसिडिक होता है। ठीक है,
ठीक है सर।
ओके नेक्स्ट देखो आप, अगर हम इसमें ऑर्डर्स की बात करें, एग्जाम्पल
सर लास्ट में आपने क्या लिखा था sir?
ऑर्थो,
Due to S I R effect minus.
देखो
ठीक है सर, देख लीजिए।
देखो एक बार हम यहाँ पे फ्लोरीन जोड़ दें, एक बार हम C double O H chlorine जोड़ दें, ब्रोमीन जोड़ दें और आयोडीन जोड़ दें, तो इसको आप एसआईआर इफेक्ट से एक्सप्लेन कर सकते हो कि भाई जि-, जितना बड़ा साइज आएगा, जितना बड़ा साइज आएगा एसआईआर इफेक्ट उतना ज्यादा लगेगा, तो
आयोडीन का साइज ज़्यादा होगा।
हाँ सर, ज़्यादा लगेगा।
एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, उतनी ज्यादा हो जाएगी।
Yes sir.
इस तरह से साइज की वजह से एसआईआर इफेक्ट बढ़ेगा। भाई साइज बढ़ रहा है, फ्लोरीन से क्लोरीन से आपका ब्रोमीन से आयोडीन, और इसी वजह से एसआईआर भी इफेक्ट भी बढ़ जाएगा। ठीक है, एसआईआर इफेक्ट से रिलेटेड और एग्जांपल्स भी देख सकते हैं। जैसे मान लो हमारे पास दो दो सी एस थ्री लगे हैं दोनों तरफ़। और सिंगल साइड में हमने क्या किया? एक टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप जोड़ दिया। एक बार हमने आइसोप्रोपाइल ग्रुप जोड़ा है। एक बार हमने सिंपल मिथाइल ग्रुप जोड़ा है। तब भी यहाँ पे भी हम एस I R से ही एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है? देखो सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा एस I R effect कहाँ आएगा? यहाँ पे दो दो, दोनों तरफ़ ग्रुप आ गया बल्कि।
हाँ सर।
दोनों, दो दो ऑर्थो, दोनों ऑर्थो पोजीशन ऑक्यूपाइड होती है तो सबसे ज़्यादा आपका इफ़ेक्ट आएगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ टर्सरी या सेकेंडरी या प्राइम मतलब मिथाइल है। तो जितना ज़्यादा छोटा ग्रुप आएगा, आपका एस I R उतना कम लगेगा तो बेसिक एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी कम आएगी। तो ऑर्डर क्या हो जाएगा बताओ? सबसे ज़्यादा आपका पहला, फिर दूसरा, उससे कम, तीसरा, सबसे कम।
पहला sir.
क्या ये पॉइंट समझ में आ रहा है सबको?
Yes sir.
यस सर आ रहा है।
चलिए ठीक है। थर्ड एग्जांपल देखो। अब हम ऑर्थो पे ही बात करते हैं कि मान लो ऑर्थो वाला ही पोजीशन है और एक बार हमने नाइट्रो ग्रुप जोड़ दिया, एक बार हमने हेलोजन ग्रुप जोड़ दिए सी ओ एच सी एल एक बार सिंपल कार्बोक्सिलिक एसिड रखा मतलब बेंजोइक एसिड एक बार हम यहाँ पे सी एस थ्री ग्रुप जोड़ दें और एक बार ओ सी एस थ्री जोड़ दें। देखो, अब अगर यहाँ पे देखें, आप ऊपर वाले एग्जाम्पल्स को देखो, दोनों एग्ज़ाम्पल को हमने देखा तो यहाँ पे देखो सब में एक ही सेम मतलब ग्रुप है सबके सब मतलब सेम इफ़ेक्ट जनरेट करने वाले ग्रुप हैं। ये आपके minus I minus I minus I minus I सब के सब सेम इफ़ेक्ट शो कर रहे हैं, ठीक है? सारे के सारे माइनस आई इफ़ेक्ट शो कर रहे हैं। तो इनको हमने क्या किया, जब माइनस आई इफ़ेक्ट शो कर रहे हैं तो हम फिर किसके हिसाब से देख रहे हैं?
Yes sir.
साइज़ यहाँ पे आ रहा है सेम ग्रुप के एलिमेंट है साइज़ आ रहा है तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या होगा?
Size.
आ, हम लोग एस I R effect की बात करेंगे। यहाँ पे देखो सारे एल्काइल ग्रुप हैं तो आई प्लस आई तो शो कर ही रहे हैं। फिर हम लोग साइज़ पे जाते हैं कि जब इफ़ेक्ट सेम है तो फिर आप साइज़ देख लो। थर्ड में देखो इफ़ेक्ट ही डिफरेंट हो गए। तो एस I R तो हम ये मान के चलते हैं सब में ही लग रहा है। तो देखो यहाँ पे आपका ये माइनस एम शो करेगा, ये माइनस आई शो करेगा, ये हाइपर कंजुगेशन शो करेगा, ये आपका प्लस एम शो करेगा।
Minus M sir.
तो देखो ऑर्थो वाले सारे होंगे ज़्यादा और नॉन ऑर्थो वाले होंगे क्या हो जाएँगे सबके सब कम। तो बताओ सबसे घटिया एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी आएगी? थर्ड की। ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड हमेशा ज़्यादा होते हैं नॉर्मल से या अदर सब्स्टिट्यूटेड से।
Yes sir.
तो यहाँ पे तो ऑर्थो सब्स्टिट्यूशन है ही नहीं तो हम कहेंगे थर्ड तो हो गया सबसे घटिया। पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा ज़्यादा अच्छा होगा क्योंकि वो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड है सबके सब। अब हमें ऑर्थो ऑर्थो में ही कंपैरिजन करना है तो अब आप ग्रुप के हिसाब से देख लो कि भाई कौन स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा और कौन स्टेबिलिटी को कम करेगा। तो माइनस ग्रुप क्या करेंगे बताओ?
एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ाएँगे विड्रॉइंग ग्रुप और डोनेटिंग ग्रुप क्या करेंगे? स्टेबिलिटी को कम कर देंगे एसिडिक स्ट्रेंथ को कम कर देंगे। बोलो यार।
यस सर
तो सबसे पहले ज़्यादा कौन हो जाएगा? फ़र्स्ट फिर सेकंड फिर फोर्थ हो जाएगा और सबसे कम हो जाएगा आपका फिफ्थ मतलब इन चारों में।
फ़र्स्ट second फिर sir फोर्थ फिफ्थ
और सबसे, उन सबसे भी घटिया आपका आ जाएगा थर्ड क्योंकि ये ऑर्थो सब्सिट्यूटेड नहीं है। बोलो यार, समझ में आया?
यस सर
यस सर
ठीक है, ये आपका एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर हो जाएगा। देन इसके बाद
फिर जब इफ़ेक्ट सेम होगा तब एस I R effect देखेंगे।
हाँ बिल्कुल। फिर हम साइज़ की बात करने लगते हैं कि क्या आएगा किस तरह से। नेक्स्ट एग्जांपल है मतलब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, आप कह सकते हैं। एक सी डबल ओ एच है और एन ओ टू यहाँ पे आपका सी डबल ओ एच है और ओ एच है। और एक हमने लगाया सी डबल ओ एच है और सी एच थ्री और एक आपका सिंपल बेंजोइक एसिड लगाया। अब आप बताओ, इनमें क्या आएगा ऑर्डर? तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये वाला क्या आएगा आपका? सिंपल हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा।
हाइपर कॉन्जुगेशन
hyper conjugate
मतलब एस I R ये सब के सब ऑर्थो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड हैं। यहाँ पे अगर आप ये देखें तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी शो कर रहा है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और ये करेगा चिलेशन, और ये आपका सिंपल एस I R.
हाँ सर करेगा सर
तो <coughs> ये तीनों ज़्यादा एसिडिक होंगे इस चौथे वाले से, ये तो कंफर्म है।
यस सर
अब हमें इन तीनों में बताना है, तो तीनों में देखो सबसे ज़्यादा तो नाइट्रो आएगा, क्योंकि एक तो माइनस एम भी है और ऊपर से चिलेशन भी कर रहा है, एस I R भी कर रहा है, सारे फैक्टर इसके फेवरेबल हैं, ठीक है ना।
हाँ सर
अब यहाँ पे जो OH होता है ना, ये आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है, इस वजह से स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और यहाँ पे सी एस टी जो हाइपर कंजुगेशन शो कर रहा है, एस I R वो, तो यहाँ पे सिंपल एस I R है, तो इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ इससे कम आएगी।
यस सर तो इसकी कम हो जाएगी सर
तो मतलब हाँ, तो ऑर्डर जो आता है कुछ इस तरह से आता है, सबसे ज्यादा NO2 वाला आएगा, फिर OH वाला आएगा, फिर सी एस टी वाला, और फिर नॉन ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड। यहाँ पे आपका क्या होगा, इंट्रा मॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग की वजह से। वैसे देखो अगर आप सिंपल ये देखोगे तो आप तो ये कहोगे सर यहाँ तो प्लस एम लगाओ आप, उसकी वजह से एसिडिक स्ट्रेंथ इसकी तो घटिया हो जानी चाहिए।
यस,
हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें क्या होता है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से जो आपका कॉन्जुगेट बेस बनता है उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, इस वजह से ये आता है इसका डेटा। ठीक है, तो इस पॉइंट को आप याद रखिएगा कि जब OH वाला आएगा तो वो इस तरह से आएगा।
ठीक है सर।
चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखो,
अब पहला वाला सर सबसे ज़्यादा स्टेबल क्यों सर क्यों है सर उसमें ज़्यादा है?
वो तो आपका माइनस एम शो कर रहा है। हाँ नाइट्रो भी है, नाइट्रो तो एस आई आर भी शो करेगा, माइनस एम भी शो करेगा, तो दोनों ही केस में उस-, हाँ दोनों ही केस में उसका आपका स्ट्रेंथ बढ़ा देगा।
माइनस आई
C O O H, C S three, C S three. देखो अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो इंटरेस्टिंग हैं, इंटरेस्टिंग हैं, फैक्ट वाइज हैं, और ऐसे क्वेश्चंस जनरली कंपटीशन में प्रेफर किए जाते हैं जब अच्छे लेवल के क्वेश्चन बनाए जाते हैं। तो जैसे मान लो हम इन दोनों में कहें कि इन दोनों में एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा किसकी आएगी, तो आप क्या देखोगे, आप तो ये देखोगे ना C S three, C S three, C S three, C S three common है, C W S, C W S. Difference क्या है केवल इस ग्रुप का, यही चेक करोगे।
यस
ठीक है, अब यहाँ पे आप ये कहोगे कि ये तो माइनस एम शो कर रहा है और ये भी माइनस एम शो कर रहा है, दोनों ही माइनस एम शो कर रहे हैं, ज्यादा माइनस एम कौन शो करेगा,
माइनस आई सर।
NO2।
NO2। लेकिन जब एसिड, तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या आनी चाहिए बताओ,
सर फर्स्ट की ज़्यादा सर।
फर्स्ट की ज्यादा आनी चाहिए सेकंड से। लेकिन आपका जो CN होता है ना, CN होता है लीनियर, और NO2 तो आपका क्या होता है, N, ये एंगुलर टाइप बनाता है सिर्फ इस तरह से। ठीक है, देखो
सर इसका सर साइड से सर एस आई आर लग सकता है।
लगेगा एस आई आर, ये आपका बल्की है, मोर बल्की, और ये आपका क्या हो जाएगा, लेस बल्की। देखो आप ये देखो ना कि यहाँ पे जो सी एस थ्री है ना, ये सी एस थ्री इसके तो ऑर्थो पे है, इसके इसके ऑर्थो पे है ना, ये दोनों सी एस थ्री, तो दोनों ही ये एस आई आर लगाएँगे इस ग्रुप के साथ।
यस सर।
अब ज्यादा एस आई आर कहाँ होगा,
सर फर्स्ट वाले में।
NO2 पे। जब ज्यादा एस आई आर लगेगा, भले ही ये इफेक्टिव इसका माइनस एम ज्यादा है, लेकिन जब एस आई आर लगेगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लेन से बाहर जाएगा, तो माइनस एम इफेक्ट इसका क्या हो जाएगा, माइनस एम इफेक्ट कम हो जाएगा।
यस सर। कम हो जाएगा सर।
इस वजह से ये क्या होता है, सेकंड ज्यादा एसिडिक हो जाता है एज कंपेयर टू फर्स्ट के।
ठीक सर।
ठीक है, तो आप यहाँ पे पॉइंट लिख सकते हैं कि जो NO2 है is more bulky than CN which is linear. ठीक है, So it experience it experiences more SIR which results in क्या होगा बताओ? लेस माइनस एम इफ़ेक्ट ठीक है क्या?
यस सर
क्या पॉइंट समझ में आया?
यस सर आ गया।
सबको क्लियर है? देव।
यस सर ज़्यादा बल्कि हो गया एस I R effect लग गया तो इसलिए।
हाँ तो अब ये ज़्यादा अच्छा माइनस एम इफ़ेक्ट वो नहीं कर पाएगा जनरेट नहीं कर पाएगा तो उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो होगी वो क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी।
यस सर
थ्योरेटिकली अगर आप देखें तो उसको मतलब देखा जाए तो वैसे तो अगर हम एस I R effect को कंसिडर नहीं करेंगे तो सिंपल पहला होना चाहिए था ज़्यादा। लेकिन एस I R effect की वजह से क्या हो गया? दूसरा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे माइनस एम जो जिसको आप कंसिडर करके पहला बता रहे थे, वही इफ़ेक्ट कम हो गया यहाँ पे। तो डेफिनेटली आपका क्या होगा? दूसरा ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है तो इस तरह से ये आपके बेंजोइक एसिड्स और उनके डेरिवेटिव्स के एग्जांपल थे, जिनकी एसिडिक स्ट्रेंथ की हम बात करते हैं। नाउ नेक्स्ट हमारा है फिनॉल्स की एसिडिक स्ट्रेंथ ठीक है? फिनॉल्स की बात कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखो वो सारी चीज़ें अपन एकदम सेम कर रहे हैं, चाहे वो कार्बोक्सिलिक एसिड हो, चाहे वो फिनॉल हो, कोई भी हो, कि भाई H plus आप निकालो और जो कॉन्जुगेट बेस बनेगा, वहाँ पे जो नेगेटिव चार्ज आएगा, उस नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी चेक कर लो। उसके हिसाब से आप बता दो कि क्या आने वाला है। यहाँ पे ग्रुप है जी, यहाँ पे ग्रुप है जी। अब बताओ, अगर हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स लगा दें और यहाँ पे हम लगा दें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा किसकी होगी? In case of withdrawing
Yes sir
और घटिया हो जाएगी किसके केस में? In case of donating. Withdrawing का मतलब है minus M and minus I की बात कर रहे हैं। डोनेटिंग का मतलब है हम बात कर रहे हैं plus M hyper conjugation and plus I की। तो इनके केस में आपकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? घटिया हो जाएगी जब डोनेट करोगे, क्योंकि नेगेटिव चार्ज का अमाउंट आप बढ़ा दोगे कॉन्जुगेट बेस में तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। क्लियर?
यस सर
आप एग्जाम्पल्स देखो। अच्छा यहाँ पे फिर वो बात करते हैं कि यहाँ पे
सर इसमें वही रिलेशन है ना जैसे माइनस एम क्यों ज़्यादा हुई क्योंकि चार्ज डेंसिटी वो कम कर देगी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही है।
कम कर देगी स्टेबिलिटी बढ़ गई।
हाँ चार्ज कितना कम होगा? नेगेटिव चार्ज, स्टेबिलिटी उसके बेस की जो होगी, कॉन्जुगेट बेस जो बनेगा वो उतनी क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी। तो स्ट्रेंथ भी जो होगी वो भी बढ़ जाएगी। इसमें बताओ क्या आएगा?
आपको पता है कि Cl तो माइनस आई ही शो करता है
The acidic strength order.
Yes sir minus I
overall. तो जब ये ओवरऑल माइनस आई ही शो करता है तो डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है माइनस आई।
यस सर.
जितना पास होगा उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, जितना दूर होगा उतना कम खींचेगा। तो स्टेबिलिटी और एसिडिक स्ट्रेंथ इस तरह से आपकी बढ़ेगी। ठीक है,
Yes sir.
Yes.
ग्रुप में सब लोग रहते हैं, क्या सबको समझ में आ रहा है? श्रेयांश
यस सर आ रहा है।
आ रहा है ना? चलो, अगर कहीं पे पॉइंट आपको नहीं समझ में आया तो आप पूछा करो। अच्छा, कुछ लोग तो सोचते होंगे चलो दिव तो पूछ ही लेगा जो पॉइंट नहीं समझ में आएगा, क्यों?
यस सर बिल्कुल यही बात है।
<laughs> ये भी बात है, दिव सारे डाउट पूछ लेता है, किसी को पूछने की जरूरत नहीं होती है। मतलब दिव इसके लिए हम डिमोटिवेट नहीं कर रहे हैं तुमको, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, जहाँ पे दिक्कत हो पूछ लिया करो कोई।
सब पूछेंगे नहीं सर, क्या पूछेंगे जरूर।
हाँ बिल्कुल पूछना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, उसके लिए तो हम बोलते हैं कि जब जहाँ दिक्कत हो आप पूछ लिया करो, कोई दिक्कत नहीं है। सेकेंड एग्जाम्पल देखो, O H C S three, O H C S three, O H and C S three, और एक आपका सिंपल फिनॉल है। बताओ क्या होगी? पहले तो आप ग्रुप का नेचर डिसाइड करो, हमेशा जब भी आप करने जाओ कुछ भी तो नेचर डिसाइड करो।
Plus I sir.
बताओ, ना ना ना, उससे पहले हाइपर कॉन्जुगेशन भी तो देखोगे यार, इसका तो हाइपर कॉन्जुगेशन आएगा।
अच्छा हाँ sir.
Yes sir.
मेटा पोजीशन पे जो आएगा आपका केवल प्लस आई आएगा। मेटा पोजीशन पे कभी भी हाइपर कॉन्जुगेशन एंड रेजोनेंस जैसे कोई इफेक्ट नहीं होते हैं, यहाँ पे केवल और केवल इंडक्टिव इफेक्ट होता है। इसके अलावा ऑर्थो पैरा पोजीशन पे दोनों इफेक्ट काम करते हैं, चाहे वो रेजोनेंस मीजोमेरिक हो या फिर हाइपर कॉन्जुगेशन हो। इंडक्टिव इफेक्ट तो है ही, वो तो हर जगह रहता है, इंडक्टिव इफेक्ट तो हर जगह आएगा, समझ रहे हो?
Yes sir.
इंडक्टिव इफेक्ट ऑर्थो पे भी आएगा, मेटा पे भी आएगा, पैरा पे भी आएगा, लेकिन रेजोनेंस एंड हाइपर कॉन्जुगेशन जो होता है वो मेटा पे नहीं आता है। तो अब वो नहीं आएगा तो बचा कौन अकेला? इंडक्टिव। तो मेटा जब भी आए, मेटा को हमेशा ध्यान रखो। कभी भी देखो क्वेश्चन जब हम सॉल्व करते हैं हमें ये तो पता है क्या करना है, लेकिन ये जरूर ध्यान रखना कि क्या नहीं करना है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि क्या नहीं करना है यहाँ पे, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो जब भी आप ऑर्डर देखने जाओ तो सबसे पहले मेटा को पकड़ो और मेटा में ग्रुप डिसाइड करो। ऑर्थो पैरा डिसाइड करने से पहले पहले डिसाइड करो किसका, मेटा का। मेटा है मतलब आई ही होगा, अब वो प्लस आई है या माइनस आई है तुरंत लिख दो उस पर। फिर देखो ऑर्थो पे और पैरा पे क्या आने वाला। तो सबसे पहले जब डिसाइड करो तो किसका करो हमेशा, मेटा का। मेटा को चेक करो कि मेटा जो है वो प्लस आई है या माइनस आई, क्योंकि मेटा आपको पता है कि ना तो वो हाइपर कॉन्जुगेशन होगा ना ही वो रेजोनेंस में प्लस एम माइनस एम कुछ नहीं आएगा। समझ गए बात को?
Yes sir.
ठीक है, ये भी आपका क्या होगा, हाइपर कंजुगेशन होगा।
अब यहाँ पे देखो हाइपर कंजुगेशन आएगा एंड क्या आएगा? प्लस आई एंड क्या आएगा? प्लस आई
प्लस आई
अब आप बताओ, देखो, ये पहले तीन तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है तो घटिया हो जाएँगे। तो सबसे बढ़िया जो आएगा वो तो आ जाएगा कौन सा आपका?
Yes sir.
फोर्थ।
यस सर सबसे ज़्यादा वो
ठीक है? अब इनमें देखो, पहले, दूसरे, तीसरे में। तो पहले और तीसरे में हाइपर कॉन्जुगेशन है, दूसरे में नहीं है। तो इसका मतलब है हाँ सेकंड ज़्यादा हो जाएगा।
सर सेकंड वाला ज़्यादा हो जाएगा।
अब बात करनी है दूसरे और तीसरे की। Now listen दूसरा और तीसरा जो है उसमें हाइपर कॉन्जुगेशन दोनों में कॉमन है और प्लस आई भी है। तो हाइपर
हाँ सर तो सर डिस्टेंस हो जाएगा
डिस्टेंस
कॉन्जुगेशन और रेजोनेंस तो फिक्स होता है हर किसी भी पोजीशन पे, ये डिस्टेंस डिपेंडेंट नहीं होते हैं।
sir.
Hyper conjugation and resonance distance dependent नहीं होते हैं, ये आपके फिक्स हैं, हर जगह एक जैसे लगते हैं। तो ये दोनों हो गए कॉमन। जब ये दोनों कॉमन हो गए तो फिर हम किससे डिसाइड करेंगे? प्लस आई से।
यस सर.
तो प्लस आई डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है तो ये ऑर्थो पे पास में है तो ज़्यादा प्लस आई ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, स्टेबिलिटी को कम कर देगा, एसिडिक स्ट्रेंथ को कम कर देगा।
Sir
ये दूर है तो दूर से इलेक्ट्रॉन देगा तो कम इलेक्ट्रॉन दे पाएगा, तो स्टेबिलिटी को आ, आ, मतलब अनस्टेबिलिटी को कम बढ़ाएगा, यानी एसिडिक स्ट्रेंथ जो है ज़्यादा रहेगी। तो आपका क्या हो जाएगा, फिर क्या आएगा सेकंड के बाद बताओ, थर्ड हो जाएगा, और थर्ड के बाद सबसे घटिया कौन हो जाएगा आपका, फ़र्स्ट।
थर्ड सर.
तो हाइपर कॉन्जुगेशन की वजह से सर ये घटिया हो रहा है।
बोलो। देखो आपके जो हैं फ़र्स्ट और थर्ड घटिया हो रहे हैं हाइपर कॉन्जुगेशन की वजह से, क्योंकि इनमें हाइपर कॉन्जुगेशन है, ठीक है। मतलब सेकंड को देखो आप तो सेकंड में केवल प्लस आई है और फ़र्स्ट और थर्ड में प्लस आई और हाइपर कॉन्जुगेशन है। तो हाइपर कॉन्जुगेशन है तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा तो स्टेबिलिटी घटिया कर देंगे। तो इन दोनों में तो घटिया स्टेबिलिटी होनी है पहले में और तीसरे में।
यस अल्फ़ा हाइड्रोजन है इसलिए।
हाँ, अब आप ये देखो कि पहला और तीसरे में हाइपर कॉन्जुगेशन सेम हो गया, इसको तो हटा दो। अब आप देखो कि इसको प्लस आई को, तो प्लस आई जहाँ पे ज़्यादा लगेगा स्टेबिलिटी उतनी कम हो जाएगी एनाइन की।
वो समझ गए सर बस हाइपर कॉन्जुगेशन का दिक्कत आ रही।
एग्जैक्टली, हाँ, तो ये आपका आ जाएगा ऑर्डर। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो। हाँ, ये अब इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल की बात कर रहे थे हम, जो अभी आपने एक्सरसाइज में देखा था, याद है जो आपने कहा था कि नाइट्रो था फिनॉल पे।
यस सर.
तो यहाँ पे क्या है आपके पास, एक सपोज़ है ऑर्थोनाइट्रो, मतलब फ़ेमस क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये। दूसरा है आपका मेटानाइट्रो और तीसरा आपका है पैरानाइट्रो।
और उसके बाद है आपका सिंपल फिनॉल। इन तीनों में ऑर्डर डिसाइड करो। मतलब ये कोई एक्सेप्शनल केस नहीं है, आप ऑर्डर वही उसी तरीके से आएगा, बट ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। बोलो क्या आएगा?
हायर सर फर्स्ट वाली की हो जाएगी सर।
हाईएस्ट किसकी होगी? फर्स्ट वाले की।
यस सर फिर थर्ड सेकंड।
एक्सपेक्टेड जो है आप जो देख रहे हो वो क्या आएगा? सबसे ज्यादा फर्स्ट, फिर क्या आएगा? थर्ड, फिर सेकंड और फिर फोर्थ। यही है।
सर।
बोलो सबको क्लियर है क्या ये? ये माइनस एम है एंड माइनस आई है, ये केवल माइनस आई है, ये minus M and minus I है, यहाँ पे जीरो। तो माइनस आई वाले और माइनस एम वाले पहले हो जाएंगे, ये घटिया सबसे लास्ट में जाएगा। अब इसमें देखो केवल माइनस आई है तो ये सेकंड लास्ट होगा, और पहले और तीसरे में अगर आप देखें तो minus M minus M common हो गया, minus M and minus M common हो गया। अब माइनस आई से देख लो, जितना ज्यादा माइनस आई होगा स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा बढ़ जाएगी एन की, तो एसिडिक स्ट्रेंथ फर्स्ट वाले की ज्यादा हो जानी चाहिए, ठीक। लेकिन होता क्या है एक्चुअल में, क्या आता है, थर्ड आपका सबसे ज्यादा होता है एज कंपेयर टू फर्स्ट, और फर्स्ट से आपका, अ, वही फिर तो वही आ जाएगा सेकंड और फोर्थ। ऐसा क्यों होता है, रीजन सुनो। देखो जो फर्स्ट है ना उसमें oxygen hydrogen N O double bond O, यहां पे क्या होगी बताओ, intramolecular hydrogen bonding.
Yes sir.
ये, ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में आपका क्या होगा, इंट्रा मॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग। अब ये हाइड्रोजन जो है ना ऑर्थो वाला, ये पहले से इस NO2 ग्रुप के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से चिपका हुआ है, मतलब अट्रैक्शन में है। तो यार NO2 ना उसको जल्दी जाने नहीं देगा, उसको पकड़ के रखा हुआ है, तो वो उसको जल्दी जाने नहीं देगा क्योंकि पहले से वो इंटरेक्शन में है इंट्रामोलिकुलर के। क्लियर?
Yes sir.
तो इंट्रामोलिकुलर इंटरेक्शन में होने की वजह से ये इजीली रिलीज नहीं हो पाता है, इस वजह से इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ आपकी पैरा वाले से क्या हो जाती है, कम हो जाती है।
बस यही है इसमें इंपॉर्टेंट, इसी वजह से क्वेश्चन बहुत ज्यादा फेमस है और पूछा जाता है। मतलब मुझे लगता है कि, अ, अगर एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछते हैं तो अब तक ये आईआईटी और जेई में, नीट में मिला के पूछ देखा है तो कम से कम सात आठ बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। एनसीईआरटी में भी ये दिया हुआ है, एज इट इज एक्सप्लेन किया हुआ है उसमें भी डिटेल में, ठीक है। तो बोर्ड में भी पूछा जाता है ये क्वेश्चन और कि बताओ ऑर्थोनाइट्रो, अ, फिनॉल जो है वो लेस एसिडिक है as compare to paranitro, why, क्या रीजन होगा? तो रीजन यही होता है कि उसमें इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो हो जाती है वो क्या हो जाती है बताओ, कम हो जाती है। इलेक्ट्रॉन रिलीज करने की जो टेंडेंसी हो जाती है वो कम हो जाती है। क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए, इसके अलावा एग्जाम्पल्स की बात करें अगर हम, ये कौन सा एग्जाम्पल था, third O H C O O H C O और फिनॉल वाला। अब इसमें देखो, इसमें भी वही फैक्टर आएगा सेम ऊपर वाला, क्योंकि यहाँ पे भी तो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी देखो,
यस सर, हो जाएगी।
ठीक है। तो क्योंकि ऑक्सीजन है तो इस केस में भी आपका इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आएगी, ये वाला। तो पहले आपका एक्सपेक्टेड ऑर्डर जो है वो क्या आना चाहिए था, वो तो फर्स्ट ज्यादा होना चाहिए था किससे, थर्ड से, और थर्ड से ज्यादा होगा आपका सेकंड, मतलब थ-, थर्ड होगा सेकंड से ज्यादा, सबसे घटिया जाएगा फोर्थ। लेकिन एक्चुअल जो ऑर्डर आएगा वो आपका क्या हो जाएगा बताओ, थर्ड सबसे ज्यादा हो जाएगा, फिर फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, ठीक। Due to intramolecular hydrogen bonding आप क्या लिखेंगे, due to intramolecular H bonding in ortho substituted phenol, ठीक है,
यस सर।
थोड़ा टाइम दीजिए कॉपी करने के लिए।
कर लीजिए।
बाकी सब सेम लगेगा ना सर, माइनस एम?
हाँ वो सब तो सेम है, ऊपर वाला ही बिल्कुल, ये वाला एग्जाम्पल दोनों एकदम एक, एक जैसे हैं। मतलब अब तक ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है फिनॉल वाला, मतलब जिसमें नाइट्रोफिनॉल वाला, हो सकता है कभी वो ये भी दे दे एग्जाम्पल, तो जहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग आएगी वो सारे फैक्टर सेम हो जाएँगे इसी तरह से।
कर लिए सर को।
हो गया। नेक्स्ट एग्जांपल्स देखो, अगर हम तीन तीन नाइट्रो ग्रुप जोड़ दें और दो नाइट्रो ग्रुप जोड़ें और केवल एक नाइट्रो ग्रुप जोड़ें, और इसके अलावा हम, हाँ तो इसमें बताओ क्या आएगी, जितने ज़्यादा नाइट्रो ग्रुप होंगे उतने ज़्यादा माइनस एम इफेक्ट आएंगे, तो एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या हो जाएगा बताओ, उतना ज़्यादा होगा, ठीक है ना, ये सही है?
वन टू थ्री।
हेलो,
Yes sir.
ठीक है। इसके अलावा अगर मान लो आपके पास एक NO2 जुड़ा है और दूसरे में आपके पास दो NO2 जुड़े हैं लेकिन मेटा पे जुड़े हैं, तो यार मेटा पे तो माइनस एम इफेक्ट आएगा ही नहीं, तो यहाँ आपका माइनस एम आएगा एंड माइनस आई। इस केस में क्या आएगा, माइनस आई और माइनस आई केवल, यहाँ पे केवल माइनस आई आएगा। तो बताओ सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी होगी? जो माइनस एम शो करेगा वो ज्यादा शो करेगा ना, इफेक्टिव होता है माइनस एम। आप कहोगे यहाँ तो दो दो माइनस आई है, आप सोचोगे कि यहाँ तो दो दो माइनस आई है, भाई दो दो माइनस आई है तो क्या हुआ, माइनस एम एक भी है तो वो दो क्या तीन आई माइनस आई के से भी बड़ा है, तो बहुत ज्यादा इफेक्टिव होता है ना माइनस आई तो, माइनस एम तो it's compare to minus आई।
Yes sir, first
तो आपका ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी आएगी, फर्स्ट की, फिर सेकंड की और थर्ड की। और यहाँ पे दो दो माइनस आई है, यहाँ पे एक ही माइनस आई है। बोलो यार,
Yes sir.
ठीक है। चलिए इसके अलावा इसमें एग्जाम्पल्स हैं, ये आपको याद रखने वाला एग्जाम्पल है एक कि भाई इसको आप याद रखिए, डेटा बेस्ड है। जो बेंजोइक एसिड होता है ये ज़्यादा एसिडिक एसिड होता है किससे, कार्बोनिक एसिड, और कार्बोनिक एसिड जो होता है वो ज़्यादा एसिडिक होता है आपका किससे, फिनॉल से।
Benzoic acid is more acidic than carbonic acid and carbonic acid is more acidic, uh, more acidic than phenol. ठीक है,
ठीक है सर।
इसके अलावा सेवन, अगर आपका फिनॉल है लेकिन फिनॉल या तो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड है या पैरा सब्स्टिट्यूटेड है, ज्यादा पैरा वाला आएगा ना, तो ये माइनस एम इफेक्ट शो करेगा, इसलिए इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है वो ज्यादा होती है कार्बोनिक एसिड से, NO2, इससे ज्यादा ये होगा और इससे कम आपका आता है कार्बोनिक एसिड। मतलब अगर नाइट्रो ग्रुप ऑर्थो या पैरा पे जुड़ा है तो एसिडिक स्ट्रेंथ जो होगी वो कार्बोनिक एसिड से ज्यादा होगी, बट नॉर्मल फिनॉल से क्या होती है, ज्यादा होती है। और इवन अगर नाइट्रो ग्रुप आपका कहाँ पे जुड़ा है, मेटा पे जुड़ा है, तो उससे भी आपकी क्या होती है, ज्यादा होती है कार्बोनिक एसिड की। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मतलब फैक्ट है जो हमें याद रखना है।
डेटा बेस्ड है सर ये।
डेटा बेस्ड है ये, डेटा बेस्ड है ये सारे के सारे एग्जाम्पल जो दोनों नीचे के हम एग्जाम्पल दे रहे हैं कि जितने भी बेंजोइक एसिड हैं, मतलब बेंजोइक एसिड के सारे डेरिवेटिव, वो सबके सब आपके कार्बोनिक एसिड से क्या होते हैं, ज्यादा एसिडिक होते हैं। और फिनॉल जो है, फिनॉल नॉर्मल फिनॉल और नाइट्रोफिनॉल कौन सा वाला, मेटा पोजीशन वाला, ये दोनों ही आपके क्या होते हैं, कम एसिडिक होते हैं कार्बोनिक एसिड से। लेकिन अगर नाइट्रो आपका जुड़ा हो कहाँ पे, ऑर्थो या पैरा पे, तो वो कार्बोनिक एसिड से क्या हो जाएँगे, ज्यादा एसिडिक हो जाएँगे। ठीक, ये पॉइंट याद रखना है आपको, मतलब याद रखने वाला है, आगे आपका काम आएगा, स्पेशली रिएक्शंस में काम आता है।
Okay sir.
ठीक है, तो ये पॉइंट आप जरूर याद रखिएगा। देन इसके अलावा एग्जाम्पल्स में अगर हम देखें तो टू सी ओ टू सी एन, हाँ ठीक है, तो दीज आर द ऑल एग्जाम्पल्स जो हमें करने हैं एसिड बेस स्ट्रेंथ में, इनके अलावा कोई ज़्यादा और एग्जाम्पल्स आपके आते नहीं हैं। तो जो स्पेशल है जो हमें याद रखना है वो आपको हमने बता ही दिया है, जहाँ एक्सेप्शनल केस है उनकी भी हमने बात कर ली है। देखो जो स्पेशल है और एक्सेप्शनल केस है उनको जरूर याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चंस वहीं से ज्यादा उठाते हैं वो। नॉर्मल ट्रेंड तो आपको पता ही है, बट स्पेशल और एक्सेप्शनल के बारे में वो पक्का पूछता है एग्जाम में। और एग्जाम में जब चांसेस होते हैं क्वेश्चन आने के, तो वो ऐसे क्वेश्चंस जरूर लाता है जहाँ पे एक्सेप्शनल बिहेवियर हो रहा हो या कुछ, अ, इंपॉर्टेंट चीजें, कोई ना कोई कुछ ना कुछ एक्सेप्शनल बिहेवियर, कोई ना कोई अदर फैक्टर लग के नॉर्मल ट्रेंड से कुछ हटके ट्रेंड जो आ रहा होगा ना क्वेश्चन, वो उसी के बारे में ज्यादा पूछता है। तो हमें वो ट्रेंड जरूर याद रखने हैं जहाँ पे नॉर्मल ट्रेंड से कुछ हटके ट्रेंड आएगा।
समझ गए?
यस सर.
ठीक है। अब अपन लास्ट में एसिड मतलब एसिड भी खत्म है, बेस भी खत्म है, एसिड बेस रिएक्शंस के बारे में बात कर लेते हैं, जिनकी फीजिबिलिटी की बात पूछी जाती है। ठीक है, सो हेडिंग डाल दीजिए एसिड बेस रिएक्शंस। अब एसिड बेस रिएक्शंस की फीजिबिलिटी आप तभी बता सकते हैं जब आपको एसिड और बेस आते हो अच्छे से, कि भाई कौन ज्यादा एसिडिक होगा कौन कम एसिडिक होगा, ये सारी बातें।
Hello.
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 Sir का फिर से प्रॉब्लम हो गया।
Hello,
yes Sir.
Yes sir.
Salt कैसे बनते हैं बताओ? सॉल्ट फॉर्मेशन कैसे होता है? एक acid और बेस जब रिएक्ट करता है तो वाटर फॉर्मेशन होता है और साथ में सॉल्ट फॉर्म होता है।
Sir screen
देखो हमने वही किया है, यहाँ पे ये अपना एसिड है और ये बेस है।
सर स्क्रीन नहीं आ रही है।
क्या करें, स्क्रीन नहीं आ रही है?
स्क्रीन
आ रही है सर।
पॉज हो गई है सर।
अभी आ रही है
यस सर.
Yes sir.
देव?
यस सर आ रही है।
ठीक है, देखो तो आप क्या करोगे, एक एसिड और एक बेस की रिएक्शन कराओगे तो क्या बनेगा, सॉल्ट बनेगा, वाटर फॉर्म हुआ अगर प्रोटोनिक एसिड है तो। अभी जो सॉल्ट बना, इस सॉल्ट में है क्या, ये देखो ये एक वीक एसिड है। आप जानते हैं कि फिनॉल जो होते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड जो होते हैं, ये सब के और जितने भी ऑर्गेनिक एसिड होते हैं ना, वो सब वीक की कैटेगरी में ही आते हैं, वीक एसिड्स की कैटेगरी में आते हैं। कार्बनिक मतलब ऑर्गेनिक एसिड और बेस जो होते हैं वो वीक की कैटेगरी में आते हैं। इनऑर्गेनिक एसिड बेस जो होते हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं जनरली, मतलब सारे नहीं, कुछ, ठीक है। और ऑर्गेनिक वाले तो लगभग ये मान के चलो कि सारे ही आपके जो होते हैं वो वीक ही, वीक की कैटेगरी में ही आते हैं लगभग।
ठीक है?
ठीक है सर.
तो यहाँ पे ये वीक एसिड से रिएक्शन करा रहे हो आप तो सॉल्ट जो बनेगा वो कैसा सॉल्ट होगा बताओ?
Yes sir.
ये Basic salt होगा।
Basic salt.
ये आपका स्ट्रॉन्ग सॉल्ट है क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस है। अब अगर हम इस सॉल्ट की जो बेसिक सॉल्ट है, हम किसी ऐसे एसिड से रिएक्शन कराएँ जो इसमें पहले से मौजूद एसिड से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड हो तो ये क्या करेगा? उस वीक एसिड को सॉल्ट में से बाहर निकाल देगा और खुद जाके क्या करेगा? सॉल्ट बनाएगा। और वीक जो एसिड था उसको क्या किया उसने? रिप्लेस कर दिया। बात समझ में आई?
Yes sir.
अगर आप के ए की बात करें तो नाइट्रोफिनॉल का जो के ए है वो ज़्यादा होगा as compare to simple phenol का। तो जो अगर आपका कोई सॉल्ट है तो सॉल्ट से आप किसी स्ट्रॉन्ग एसिड की रिएक्शन कराओगे। कौन से स्ट्रॉन्ग एसिड? जो सॉल्ट में प्रेजेंट एसिड है उससे स्ट्रॉन्ग एसिड की रिएक्शन कराओगे तो वो जो स्ट्रॉन्ग एसिड है वो क्या करेगा? सॉल्ट में जाके खुद बैठ जाएगा और वीक एसिड को बाहर निकाल देगा।
Displacement reaction.
Displacement reaction एक तरह से, बिल्कुल। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन किस बेसिस पे होगी? अब आपको ये आइडेंटिफाई करना होगा कि गिवन सॉल्ट में जो आपका एसिड है और जिस एसिड से आप रिएक्शन करा रहे हो उन दोनों में स्ट्रॉन्ग कौन है। अगर सॉल्ट में प्रेजेंट एसिड वीक है और जिससे आप रिएक्शन करा रहे हो वो स्ट्रॉन्ग है, ज्यादा एसिडिक है, तो वो डेफिनेटली उसको रिप्लेस कर देगा। और उल्टा हो जाएगा कि सॉल्ट में बैठा हुआ स्ट्रॉन्ग है और आप रिएक्शन कराने की कोशिश कर रहे हो किसी वीक एसिड से, तो वो रिएक्शन नहीं होगी। क्या ये पॉइंट समझ में आया?
Yes sir आ गया।
Yes sir.
सेम पॉइंट आपका बेस के केस में भी एप्लीकेबल होता है कि अगर मान लो आपके पास सॉल्ट है जिसमें वीक बेस है और आप किसी स्ट्रॉन्ग बेस से रिएक्शन करा रहे हो, तो वहाँ पे भी सिमिलर केस आएगा कि भाई रिएक्शन आपकी वहाँ पे तभी होगी जब आने वाला बेस जो वीक हो, सॉरी स्ट्रॉन्ग हो और सॉल्ट में प्रेजेंट कैसा होना चाहिए बताओ? वीक होना चाहिए, ठीक है ना? तो वो रिप्लेस कर देगा। अगर सॉल्ट में पहले से स्ट्रॉन्ग है, आप ला वीक रहे हो, तो फिर वो रिएक्शन नहीं होगी। Is it clear to everyone?
Yes sir.
Yes sir.
तो इस पॉइंट को आप लिख लो यहाँ पे, क्या होगा? Strong acid Strong acid can replace weaker acid from its salt. और यही पॉइंट आपका बेस के लिए भी होगा कि stronger is better, stronger base can replace weaker base from its salt. ठीक है, तो एसिड बेस रिएक्शंस में हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि भाई कहाँ पे। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछता है, वो पूछता है कि बताओ गिवन रिएक्शंस आपके सामने हैं, उनमें कौन सी रिएक्शन फीजिबल होगी और कौन सी फीजिबल नहीं होगी। ठीक है, सो क्वेश्चन लिख लीजिए आप, सिलेक्ट द फीजिबल रिएक्शंस। आपको फीजिबल रिएक्शन सिलेक्ट करनी है। ठीक है, ए आपके पास है, अगर हम किसी, अ, बेस की रिएक्शन कराएँ, बेसिक सॉल्ट है, मान लो आपके पास है अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, सो अमोनियम क्लोराइड में बताओ क्या क्या है, HCl से बना होगा और किससे बना होगा ये बोलो यार, ये सॉल्ट कैसे बना होगा?
N H four O H.
NH4OH.
NH4OH से, मतलब अमोनिया से। भाई NH4OH क्या है, पानी में घुली अमोनिया ही तो है,
Yes sir.
तो अमोनिया से अगर हम इसकी रिएक्शन कराएँ, अ, C S three N H two से, तो बताओ क्या ये रिएक्शन होगी? तो आप यहाँ पे केबी वैल्यू बताओ, अमोनिया की केबी जो सॉल्ट में प्रेजेंट है और जो रिप्लेस करने आने वाला बेस है उसका केबी में क्या रिलेशन आएगा, विच वन इज स्ट्रॉन्गर? ये तो sp3 नाइट्रोजन वाली बात हो रही है ना, ध्यान याद करो यार, बोलो यार देव
Yes sir.
क्या आएगा बताओ, कौन ज्यादा होगा? तो आपको वो 2 3 1 वाला थ्री, अ, टू वन थ्री वाला याद नहीं है क्या ऑर्डर? उसमें अमोनिया सबसे लास्ट में हमेशा आ रहा था। ये प्लस आई इफेक्ट शो करेगा तो भाई बेसिक स्ट्रेंथ को बढ़ा देगा ना।
बोलो यार।
Yes sir.
Yes sir.
तो ये आएगा आपका बेसिक स्ट्रेंथ का मतलब ये जो बेस है इनकमिंग बेस है, वो स्ट्रॉन्ग है। जो सॉल्ट में प्रेजेंट है, वो वीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे C S three N H three C L ये बन जाएगा आपका। सॉल्ट बन गया और प्लस अमोनिया जो है वो बाहर निकल जाएगी। एन एच फोर प्लस और सी एल माइनस ही तो था। तो यहाँ पे देखो ये रिएक्शन आपकी फीजिबल होगी, बिल्कुल होगी। ठीक है ना?
सर ये एक बार और बता दीजिए।
देखो पॉइंट वही है कि पहले तो आप सॉल्ट को देखो कि सॉल्ट में कौन सा बेस है। तो सॉल्ट में अमोनिया बेस है और आप किस बेस से रिएक्शन करा रहे हो? तो आप C S three N H two base से रिएक्शन करा रहे हो। अब दोनों बेस में देखो कि कौन ज़्यादा बेसिक है। जो ज़्यादा बेसिक होगा तो वो कहाँ होना चाहिए? इनकमिंग वाला। और सॉल्ट में कौन सा होना चाहिए? वीक वाला। सॉल्ट में वीकर हो और आने वाला स्ट्रोंगर हो तो ये क्या करेगा? यहाँ से उस वीकर को हटा के खुद जाके बैठ जाएगा। देखो सॉल्ट इसने खुद ने बनाया और वीक वाले को क्या किया? बाहर निकाल दिया।
ठीक है समझ गए। अगर यही अगर एन एच थ्री ज़्यादा होता तो फिर नहीं होती रिएक्शन।
समझ गए? हाँ। जैसे मान लो आपके पास है सेकंड है बी अगर हम इसको बेसिक रिएक्शन कराएँ H C triple one C N A की रिएक्शन करा दें हम अमोनिया से। अब बताओ क्या ये रिएक्शन होगी? अगर रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा? ये बनेगा NH4 इधर तो वीक बेस ऐसे जस्ट मिनट क्या बनेगा बताओ? NaNH2 और H C triple one C H तो अब ये एसिड की तरह बिहेव कर रहा है यहाँ पे। इसमें ये कैसे बनाई हो, ये रिएक्शन कैसे हुई होगी बताओ? ये रिएक्शन हुई होगी एसिटिलीन ने जब रिएक्शन की होगी NaOH से तो ये आपका सॉल्ट बना होगा। तो ये आपका एसिड है तो आने वाला भी एसिड है। मतलब यहाँ तो एसिड की तरह ही बिहेव करेगा ना। बोलो यार। तो अब आपको ये देखना है कि इन दोनों में एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा किसकी होती है बताओ? कि ए वैल्यू एसिटिलीन की ज़्यादा होती है या अमोनिया की ज़्यादा होती है?
नेगेटिव H plus हटाओ नेगेटिव बनाओ।
एसिटिलीन की सर।
तो H plus हटा के यहाँ नेगेटिव बनाओगे तो ज़्यादा स्टेबिलिटी कहाँ पे आएगी? कार्बन पे या नाइट्रोजन पे? और ये कार्बन आपका sp वाला है, ध्यान रखना, ये sp3 वाला है। और ये आपको बताया था कि sp nitrogen ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है as compare to sp3 nitrogen. तो एसिडिक स्ट्रेंथ एसिटिलीन की ज़्यादा थी किससे? अमोनिया से। याद आया? जो ओवरऑल ऑर्डर लिखाया था वहाँ पे भी इसकी, इस बात का हमने ज़िक्र किया था कि एसिटिलीन जो है वो ज़्यादा एसिडिक है किससे? अमोनिया से। अरे बेहोश हो, ज़िंदा हो कि नहीं? बेहोश हो या ज़िंदा हो? हेलो, ज़िंदा हो ना?
ज़िंदा सर। आवाज़ ही नहीं जाती सर माइक थोड़ा खराब है।
अच्छा अच्छा, समझ में तो आ रहा है?
हाँ सर आ रहा सर।
अक्षत
यस सर आ रहा है।
आ रहा है ना? ठीक है, देव
यस सर
आ रहा है सर आ रहा है।
आ रहा है। अब देखो आपको ये बताओ, अब एसिटिलीन ज़्यादा एसिडिक है किससे? अमोनिया से। तो अब आप ये बताओ क्या ये रिएक्शन होगी? नहीं होगी,
नहीं होगा।
नहीं होगी सर।
क्योंकि आपका सॉल्ट में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, आप रिप्लेस लेके आ रहे हो वीकर से, तो ये आपका स्ट्रॉन्गर हो जाएगा, ये आपका वीकर हो जाएगा। तो यार वीक एसिड स्ट्रॉन्ग को थोड़ा ना रिप्लेस करता है, तो ये रिएक्शन फीजिबल ही नहीं होगी। ठीक है, ऐसे ही देखो,
एक मिनट सर रिएक्शन आपने एक बार दिखा दी एक चीज कॉपी करनी है।
देख लो, देख लो।
ठीक है।
अच्छा नेक्स्ट एग्जांपल देखो, अगर आपके पास है ग्वानिडीन वाला है, ठीक है, यहाँ पे हमने NH2Na लगा दिया, मतलब ये Na plus है, सॉरी इसने H plus लेगा ये, तो ये प्लस आएगा और Cl minus हो जाएगा, ये सॉल्ट बना, ठीक है, HCl से रिएक्शन करके। अब आप इसकी रिएक्शन करा रहे हो प्राइमरी एमीन से मान लो, अब बताओ क्या ये रिएक्शन होगी? अगर ये रिएक्शन होती है तो क्या बनेगा? ग्वानिडीन बाहर निकल जाएगा बेस, और सॉल्ट कौन बनाएगा? Primary amine, C H three N H three, ये प्लस सी एल माइनस। तो बताओ क्या ये रिएक्शन फीजिबल है? तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, केबी वैल्यू डिफाइन करनी पड़ेगी, कौन ज्यादा बेसिक है। तो यार आप बताओ ग्वानिडीन तो सबसे स्ट्रॉन्ग बेस था ना, जो नाइट्रोजनस बेस थे,
यस सर। नहीं सर।
ये आप हैं? बोलो बोलो, ये वाला जो था बेस गुआनिडीन जो था, वो तो सबसे स्ट्रॉन्गर बेस था।
यस सर
ये तो बहुत लास्ट में आ रहे थे। तो ये बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर ये होगा, ज़्यादा बेसिक ही होगा।
रिएक्शन नहीं होगी।
तो इसका मतलब रिएक्शन फीजिबल होगी कि नहीं होगी?
नहीं होगी।
नहीं होगी। भाई आपको क्या करना है कि जो आने वाला बेस हो ना, वो स्ट्रांग हो और जो सॉल्ट में प्रेजेंट है वो वीक हो, तभी वो रिप्लेस कर पाएगा, तभी ये रिएक्शन फीजिबल होगी। अब आपने उल्टा कर दिया है, यहाँ पे ये स्ट्रॉन्गर है और ये वीकर है तो ये रिप्लेस थोड़ा ना कर पाएगा उसको। रिप्लेस वही करेगा जो स्ट्रॉन्गर होगा, वीकर को रिप्लेस करेगा। नेक्स्ट बताओ, जैसे हमारे पास है anilinium ion NH2 NH3 plus Cl minus, ये सॉल्ट है, मतलब उसमें प्लस माइनस नहीं लिखा होगा, तो आपको तो पता है Cl minus जुड़ा है, मतलब ये तो सॉल्ट ही बनाएगा। अगर इसकी रिएक्शन आप अमोनिया से कराओगे तो बताओ रिएक्शन फीजिबल होगी या नहीं? तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा भाई, आप देख लो दोनों बेस की बेसिसिटी, एक आपका एनिलीन है और दूसरा है अमोनिया, कौन ज्यादा बेसिक होगा बताओ? Which one is more basic? तो ये तो आपका sp2 nitrogen है, लोन पेयर डिलोकलाइज है, सॉरी हाँ बेंजीन के साथ, ये sp3 है, तो sp2 और sp3 में ज्यादा बेसिक कौन होता है? sp3।
Yes sir.
तो ऑब्वियसली ज्यादा बेसिक आपका अमोनिया होगा, तो इसका मतलब है कि ये रिएक्शन हो जाएगी, रिप्लेस कर देगा। तो रिप्लेस करेगा तो क्या बनेगा, NH4Cl और एनिलीन बाहर निकल जाएगी। ठीक है, तो जब आपका स्ट्रॉन्गर एसिड आएगा तो वो रिप्लेस कर देगा, लेकिन अगर वीकर बेस या एसिड जो भी है, अगर बेस आ रहा है तो बेस बेस को रिप्लेस करेगा, एसिड एसिड को रिप्लेस करेगा। तो रिप्लेस करने वाला अगर एसिड स्ट्रॉन्गर है रिप्लेस होने वाले से, तब तो रिप्लेस हो जाएगा। अगर सॉल्ट में स्ट्रॉन्ग एसिड पहले से बैठा है और आप वीक एसिड ला के बोल रहे हो कि बाहर निकलो, तो वो बाहर नहीं निकलेगा। वो बाहर तभी निकलेगा जब इस एसिड आपका जो आने वाला एसिड होगा वो कैसा होगा, स्ट्रॉन्गर होगा। सब लोग साथ में हैं,
यस सर.
समझ आ रहा है सबको? अब देखो प्रॉब्लम कहाँ पे आएगी, अब इन रिएक्शंस में प्रॉब्लम कहाँ आती है कि हम एसिड और बेस ही डिफाइन ना कर पाए कि कौन स्ट्रांग होगा कौन वीक होगा, तो फिर तो प्रॉब्लम होनी होनी है ना भाई।
Sir आ रहा है सर।
रिएक्शन का कंसेप्ट तो सिंपल है, कुछ नहीं है कंसेप्ट में, सिंपल सा कंसेप्ट है कि भाई आने वाला बेस जो है वो स्ट्रांग होना चाहिए, सॉल्ट में बेस वीक होना चाहिए। ऐसे एसिड का कि आने वाला एसिड स्ट्रांग होना चाहिए, सॉल्ट में वीक होना चाहिए। तो ये पॉइंट तो सिंपलेस्ट है। बट यार जो आपका यही पता होना चाहिए हमें कि वो एसिड स्ट्रांग है या वीक है, अगर ये ये पता ना हो तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
ठीक है?
तो वो जो केबी वाला था वो एक बार बता दीजिए।
Yes sir.
केबी मतलब बेसिक स्ट्रेंथ है यार।
वो वो समझ गए सर जो आपने एक बार sp3 hybridized है वो इसलिए हाइब्रिडाइजेशन से देखना है।
हाँ हाँ। ये लोन पेयर डीलोकलाइज है ना तो बाहर लोन पेयर देने की टेंडेंसी कम हो जाएगी क्योंकि वो अंदर बिज़ी है।
हाँ ठीक है समझ गए बस समझ गए।
ठीक है ना? हाँ। नेक्स्ट आपके पास है, मान लो कि हमारे पास यहाँ पे सॉल्ट बना है, इसने सॉल्ट बनाया और हम इसको रिप्लेस करना चाह रहे हैं किससे? अमोनिया से। तो अमोनिया में उसकी बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर करो पहले तो। ये प्लस चार्ज आ गया ना तो मतलब इसने H plus खा लिया है तो ये सॉल्ट होगा ना, इसके साथ Cl minus होगा। ठीक है? अब अमोनिया ला के आप क्या करना चाह रहे हो? रिप्लेस करना चाह रहे हो। तो रिप्लेसमेंट होगा कि नहीं तो वो केबी से डिसाइड करोगे। तो भाई पहले तो देखो कि जब H plus नहीं खाया तो, तो बेस क्या था ये? तो ये ये वाला बेस था और दूसरा अमोनिया। बताओ कौन ज़्यादा बेसिक होगा अमोनिया और ये पायरॉल?
अमोनिया सर.
Ammonia.
अमोनिया ज़्यादा होगा। भाई ये तो डीलोकलाइज वाला है ना sp2 है वो भी डीलोकलाइज है ये sp3 है। और इवन इस इस लोन पेयर की वजह से क्या है एरोमेटिसिटी आ रही है। तो यार वो तो लोन पेयर देगा ही नहीं बेसिक स्ट्रेंथ सबसे घटिया हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि ये आपकी रिएक्शन हो जाएगी बहुत ईजिली होगी।
Yes sir.
तो अमोनिया जो होगा वो क्या करेगा NH4Cl बनाएगा प्लस माइनस और ये पायरोल बाहर निकल जाएगा क्योंकि वीक वीक बेस है। तो स्ट्रॉन्ग बेस वीक बेस को रिप्लेस कर देगा, लेकिन वीक बेस स्ट्रॉन्ग बेस को रिप्लेस नहीं कर पाएगा। ऐसे ही आपका स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को रिप्लेस कर देगा but weak acid strong acid को रिप्लेस नहीं कर पाएगा। फॉर एग्जाम्पल नेक्स्ट आपका एग्जाम्पल है सिक्स देखो। अगर हम रिएक्शन कराते हैं बेंजोइक एसिड पहले से सॉल्ट है, ठीक है? अब इसकी रिएक्शन आप कराओ फिनॉल से, और आप चाहते हैं कि ये रिएक्शन रिप्लेसमेंट हो जाए इसमें मतलब फिनॉल जो बनाए वो सॉल्ट में चला जाए और बेंजोइक एसिड बाहर आ जाए। तो बताओ क्या ये रिएक्शन फीजिबल होगी? तो उसके लिए आपको पता क्या होना चाहिए के ए वैल्यू डिफाइन करो। तो बताओ बेंजोइक एसिड में और फिनॉल में ज़्यादा एसिडिक कौन होगा? ऑब्वियसली बेंजोइक एसिड क्योंकि जब नेगेटिव चार्ज आएगा तो नेगेटिव चार्ज आपका दो दो ऑक्सीजन पे डीलोकलाइज हो रहा है, यहाँ पे तो आपका सिंपल एक ही ऑक्सीजन पे आ रहा है।
Benzoic sir.
तो benzoic acids are more acidic than phenols. तो यार ये ज़्यादा एसिडिक है, तो बताओ सॉल्ट में पहले से कौन है? स्ट्रॉन्ग एसिड बैठा हुआ है सॉल्ट में, और वीक एसिड आके ललकार रहा है बाहर निकल बाहर निकल, तो क्या वो बाहर
Strong acid sir.
No reaction.
निकलेगा? नहीं निकलेगा, तो ये रिएक्शन आपकी फीजिबल नहीं होगी।
ठीक है? तो यार हमें फीजिबिलिटी चेक करनी है तो उसके लिए हमें क्या देखना है कि भाई एसिड की स्ट्रेंथ क्या होगी जो रिप्लेस करने आ रहा है।
Yes sir.
अगर रिप्लेस करने आने वाला ज़्यादा एसिडिक होगा तो वो रिप्लेस हो जाएगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। देखो अगर आपके पास है बेंजोइक एसिड, हाँ एक एक्सेप्ट मतलब एक्सेप्शनल क्या है, डेटा बेस्ड एक और एग्जांपल था। अगर हम बात करें पिक्रिक एसिड, पिक्रिक एसिड जानते हैं क्या होता है? बोलो यार, पिक्रिक एसिड का फॉर्मूला सब भूल गए टेबल। ट्राई नाइट्रोफिनॉल, तीन तीन नाइट्रो ग्रुप जब फिनॉल पर जुड़ते हैं तो इसे हम पिक्रिक एसिड बोलते हैं, ठीक है।
ठीक।
पिक्रिक एसिड और बेंजोइक एसिड में कंपैरिजन करो, किसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होती है? तो पिक्रिक एसिड ज्यादा एसिडिक होता है as compare to benzoic acid. Phenol जो होते हैं they are less acidic, phenols are less acidic than benzoic acids. लेकिन जो पिक्रिक एसिड होता है, तीन तीन माइनस एम ग्रुप सपोर्ट कर रहे हैं, स्टेबिलिटी को बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं। कितना ज्यादा बढ़ा देते हैं कि वो बेंजोइक एसिड से ज्यादा एसिडिक हो जाता है, ठीक है ना।
ठीक सर।
इकलौता आपका बेंजोइक फिनॉल ऐसा है जो ज्यादा एसिडिक होता है बेंजोइक एसिड से, पिक्रिक एसिड, इसके अलावा और नहीं होते हैं। तो इतनी ज्यादा बेस मतलब इस, इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है बढ़ जाती है। अब आपको ये तो पता ही है कि यार कार्बोनिक एसिड की जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है, कार्बोनिक एसिड की, उनकी अगर हम एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करें तो देखो कार्बोनिक एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है वो आपके बेंजोइक एसिड की ज्यादा होती है किससे, कार्बोनिक एसिड से, और फिनोल्स की कम होती है। लेकिन अगर एक नाइट्रो ग्रुप आपका ऑर्थो या पैरा पे जुड़ा है तो कार्बोनिक एसिड से ज्यादा एसिडिक हो जाता है। और आपका सिंपल फिनॉल या नाइट्रो पे, मतलब मेटा पे नाइट्रो ग्रुप जुड़ा हो तो कार्बोनिक एसिड ज्यादा एसिडिक होते हैं। अब अगर दो नाइट्रो आ जाएँगे तो और ज्यादा एसिडिक हो जाएगा, तीन आ जाएँगे तो और ज्यादा एसिडिक हो जाएगा।
हाँ सर।
तो मतलब अगर नाइट्रो ग्रुप फिनॉल पे है, मेटा पे नहीं बात कर रहे हैं हम, कर रहे हैं ऑर्थो पैरा पे, तो कार्बोनिक एसिड से वो ज्यादा एसिडिक होगा। मेटा पे है तो फिर वो मेटा पे है या है नहीं तो वो घटिया एसिडिक होगा। तो इसी पे देखो आप, अगर हम इसी की बात करें, देखो हम यहाँ पे एक हेडिंग डालने वाले हैं, उस हेडिंग का नाम अभी हम बताएँगे। पहले आप ये देखो कि अगर आप फिनॉल की रिएक्शन कराओगे या कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन कराओ, आप कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन कराओगे सोडियम कार्बोनेट से, या sodium bicarbonate sorry NaHCO3 sodium bicarbonate से। तो यहाँ पे क्या ये रिएक्शन पॉसिबल है जिसमें सोडियम बना ले सॉल्ट और कार्बोनिक एसिड बाहर निकल जाए? बोलो।
नहीं सर।
क्यों? यार के वैल्यू फाइंड करो ना, किसकी ज़्यादा होती है?
सर
H2CO3 की ज़्यादा होती है या बेंजोइक एसिड की ज़्यादा होती है? अभी अभी तो होता है बेंजोइक एसिड कार्बोनिक एसिड से ज़्यादा एसिडिक होते हैं ना।
हाँ सर तो फिर नहीं होगा ना सर?
फिर से सोचो, सॉल्ट में वीक एसिड है, ये सॉल्ट है,
अच्छा हाँ सर ठीक ठीक ठीक।
Na के साथ जुड़ा ना तो सॉल्ट तो ये हुआ ना, तो ये एसिड रिप्लेस करने आ रहा है तो ये बनेगा।
Yes sir yes sir.
और यार कार्बोनिक एसिड क्या होता है? What is carbonic acid? Carbonic acid जो है वो पानी में घुली हुई CO2 gas है। पानी में घुली हुई क्या है? CO2 gas का। जैसे अमो, अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है? पानी में घुली हुई अमोनिया। ऐसे ही Carbonic acid जो होता है वो पानी में घुली हुई CO2 gas होती है।
Yes sir.
तो यहाँ पे अच्छा जो अपना जब हम लोग सांस लेते हैं, बायो वाले जानते होंगे, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है उसमें जब ऑक्सीजन अंदर ले जाते हैं ब्लड सेल, मतलब ब्लड सेल्स जो होती हैं वो ऑक्सीजन सेल तक पहुंचाती हैं, हर एक इंडिविजुअल सेल तक। तो वो कैसे ले जाती है? वो हीमोग्लोबिन रहता है, हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल होता है उसके अंदर। यस, ये तो सबको पता होगा ना
Yes sir.
कि हम जब सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन को वो क्या करता है, हीमोग्लोबिन पकड़ता है, फिर वो हीमोग्लोबिन पकड़ के पूरे हर एक सेल के पास पहुंचाता है वो अपनी बॉडी की ऑक्सीजन। और जब CO2 cell में से निकलती है तो वो कैसे आती है लंग्स तक? भाई लंग्स से पहले आप सांस लेते हो तो लंग्स में ऑक्सीजन गैस जाती है, फिर वो वहाँ से क्या होता है ब्लड में आपकी एब्जॉर्ब होती है। ब्लड में कौन एब्जॉर्ब करता है? उसमें जो रेड ब्लड सेल्स होती है उसमें हीमोग्लोबिन होता है आरबीसी में, और वो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ले जाके हर एक सेल तक पहुँचाने का काम करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है।
Yes sir.
अब CO2 जो सेल्स में निकल रही है वो कैसे आती है? तो CO2 क्या होती है, वो ब्लड में घुल जाती है। ब्लड में वाटर तो है ही, कंटेंट वाटर का, तो CO2 क्या होगी, ब्लड में घुल जाएगी, और ब्लड में घुल के ब्लड के पानी में घुलती है और कार्बोनिक एसिड के सॉल्ट बनाती है, और फिर वो सॉल्युबल फॉर्म में आती है लंग्स तक। फिर वहाँ पर जैसे थोड़ा टेम्परेचर बढ़ता है तो वो फिर CO2 और वाटर में बाहर निकल जाती है। ठीक है, तो ये कार्बोनिक एसिड जो है वो इक्विलिब्रियम होता है बिटवीन इसके बीच में H2CO3 और पानी और CO2 के बीच में। मतलब आप सिंपल सा ये फंडा समझ सकते हो कि जो कार्बोनिक एसिड है this is a CO2 soluble in water. ठीक है, अब इस टेस्ट का नाम होता है sodium bicarbonate test. Sodium बाइकार्बोनेट टेस्ट। इससे हम किसी कंपाउंड की एसिडिक स्ट्रेंथ का पता करते हैं, मतलब कोई कंपाउंड एसिडिक है या नहीं है ये पता करते हैं। और वो कैसे पता करते हैं, देखो हम क्या करते हैं, एक टेस्ट ट्यूब लेते हैं, ठीक है, और उस टेस्ट ट्यूब में एक्वा सॉल्यूशन लेते हैं किसका, NaHCO3 का। जो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है उसको हम पानी में घोल लेते हैं, सफेद पाउडर की तरह होता है, एकदम नमक की तरह, ऐसे एकदम पाउडर नमक जैसे होता है ऐसे ही होता है। उसको पानी में घोलोगे तुरंत घुल जाएगा, ठीक है। अब आपके पास एक्वस आ गया, एक्वस के फॉर्म में, ठीक है ना, घुला हुआ NaHCO3 present है, यहाँ तक ठीक है। अब इसमें आप क्या करते हो, एसिड डालते हो, और एसिड कौन सा होगा, स्ट्रॉन्गर, स्ट्रॉन्गर देन H2CO3।
Yes sir.
जो भी एसिड डाला वो कौन सा, कैसा होना चाहिए बताओ, H2CO3 से ज्यादा एसिडिक होना चाहिए। तो जब वो ज्यादा एसिडिक होगा तो वो क्या करेगा, H2CO3 को सॉल्यूशन से निकाल देगा। बोलो हाँ,
Yes sir.
क्योंकि यहाँ पे आपका ये सॉल्ट है, ये सॉल्ट है जिसमें H2CO3 आपका एसिड प्रेजेंट है। अब H2CO3 से अगर स्ट्रॉन्गर एसिड लेके आओगे तो वही एसिड बेस रिएक्शन ही तो होनी है, तो वो H2CO3 को बाहर निकालेगा और H2CO3 जो होता है वो CO2 और पानी के फॉर्म में बाहर निकलेगा, तो पानी तो वही पानी में ही रह जाएगा, लेकिन CO2 gas क्या होगी, बाहर निकल जाएगी।
सर ये एक बार फिर से।
देखो ये आपका सॉल्ट है, कौन सा सॉल्ट है, सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसमें आपका NaOH base था और H2CO3 acid था। मतलब जो सॉल्ट है वो सॉल्ट किसका है, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड। वीक एसिड में कौन है आपका, H2CO3 carbonic acid है। अब अगर हम इसकी रिएक्शन किसी स्ट्रॉन्ग एसिड से कराते हैं, स्ट्रॉन्गर एसिड किससे, H2CO3 से, मतलब कार्बोनिक एसिड से ज्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड से अगर आप रिएक्शन कराओगे तो क्या होगा कि ये उस एसिड को, कौन से H2CO3 को, ये सॉल्ट से बाहर निकाल देगा, खुद जाके सॉल्ट में बनाएगा, सॉल्ट बनाएगा, ठीक है। यही तो आप जो अभी तक आप ऊपर रिएक्शन पढ़ रहे हो उन्हीं रिएक्शन का जिक्र कर रहे हैं हम, सेम रिएक्शन है, कुछ डिफरेंस नहीं है।
Yes sir.
तो सॉल्ट में अगर वीक, वीक एसिड है और आने वाला एसिड है जो स्ट्रॉन्ग है, तो वो वीक एसिड को क्या करेगा, वहाँ से रिप्लेस करेगा। तो आपका जो H2CO3 होता है वो बाहर निकलेगा। अब बाहर निकलेगा तो वो ब्रेक होता है किसमें, H2O CO2 में, तो H2O तो पानी एक्वा सॉल्यूशन है तो वहीं घुल जाएगा, वहीं पर रह जाएगा, और CO2 गैस बाहर निकल जाएगी। तो जब भी आप किसी एसिड का लेबोरेटरी में जब हम टेस्ट करते हैं तो कंपाउंड को पहले देखते हैं कि भाई देखो, जब भी कोई कंपाउंड आपको लैब में दिया जाता है तो बहुत सारे टेस्ट सीक्वेंस वाइज देखें तो सबसे पहले आप कंपाउंड को देखते हो कि उस, उसकी स्टेट क्या है, वो लिखते हो कि भाई ये व्हाइट कलर्ड है या क्या है। फिर आप मतलब सॉरी स्टेट मतलब हम कह रहे हैं सॉलिड लिक्विड गैस देख लिया कि सॉलिड है लिक्विड है गैस है। फिर आप चेक करते हो कि उसका कलर क्या है, कलर है कि मतलब कलर्ड है कि हाँ आपका कलरलेस है।
कलर सर स्मेल हो गई।
फिर उसके बाद उसको स्मेल भी किया जा सकता है, पर वैसे करना नहीं चाहिए। केमिकल कंपाउंड्स का कभी कभी ना तो स्मेल करके देखना चाहिए, ना ही टेस्ट करके देखना चाहिए। ये दो चीजें जो है अवॉइड की जाती है, कभी भी नहीं करना चाहिए। लैब में आप कभी भी किसी केमिकल कंपाउंड को ना स्मेल करेंगे और ना ही टेस्ट करेंगे, कसम खाओ आज से कभी नहीं करेंगे ऐसा। जब भी आपको ऐसा मौका मिला लैब में जाने का तो कभी भी ना उनको स्मेल करो और ना ही ऐसा नहीं कि जीप पर रख के टेस्ट करने लग गए, ठीक है। अगर कोई ऐसा दूसरा कोई कंपाउंड आएगा, पता चला कि बस वो उतना पोर्शन ही आपका टेस्टलेस हो गया, कुछ भी हो सकता है, कंपाउंड्स हैं वो कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है।
हाँ सर।
तो हाँ, फिर हम क्या करते हैं, उनका नेचर चेंज चेक करते हैं कि भाई वो एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है, क्योंकि उसके हिसाब से ही हम उसकी सॉल्युबिलिटी बता पाते हैं कि वो किसमें घुलेगा। अगर एसिड है तो बेस में घुलेगा, बेस है तो एसिड में घुलेगा, ठीक है ना। तो हम ये चेक करने जाते हैं कि भाई वो कैसे नेचर का है। तो अगर एसिडिक नेचर है या बेसिक नेचर है तो कैसे चेक करते हैं, तो लिटमस पेपर यूज करते हो आप। आपने लिटमस पेपर यूज किया होगा, सुना भी होगा कि भाई अगर एसिड होगा
Yes sir.
Yes sir.
तो ब्लू कलर का लिटमस पेपर किस कलर का हो जाएगा, रेड कलर का हो जाएगा।
Red.
अगर बेस होगा तो रेड कलर जो लिटमस पेपर है वो ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मान लो कुछ ऐसे एसिड हैं जो मान लो कि आपका लिटमस पेपर पे भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं, बट वो एसिडिक हैं, तो फिर उनके लिए मतलब या अल्टरनेटिव टेस्ट भी कर सकते हो, और कुछ ऐसे कंपाउंड्स भी होते हैं जो लिटमस पे भी रिस्पॉन्स ना करें, तो फिर हम उनको यहाँ लाते हैं, बाइकार्बोनेट टेस्ट करते हैं। बाइकार्बोनेट टेस्ट में हम क्या करते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट का सॉल्यूशन बनाते हैं पानी में, सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाते हैं। सैचुरेटेड सॉल्यूशन तो जान रहे हैं कैसे बनाओगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन,
सर उसको हीट करेंगे फिर सर उसको पूरा मिक्स कर देंगे सर।
मतलब हीट करने की तो नौबत नहीं आती है। आप क्या करो, उसमें ज्यादा अमाउंट पानी लिया और ज्यादा अमाउंट घोलो और उसको बढ़िया से मिक्स कर दो।
हाँ सर ज़्यादा अमाउंट करके ही।
फिर उसके बाद ऊपर का जो जो भी आपका सस्पेंशन होगा, जो मतलब जो जो आपका सॉल्यूशन है नीचे बैठ जाएगा, एक्सेस में जो होगा वो नीचे बैठ जाएगा, ठीक है। तो आप उसको लिक्विड लिक्विड को निकाल लो सॉल्यूशन को, तो आपका ये जो सॉल्यूशन मिलेगा वो सैचुरेटेड मिलेगा, क्योंकि मैक्सिमम जितना घुल सकता था वो घुल गया है उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे। तो जब सैचुरेटेड सॉल्यूशन आपके पास बन गया है, अब आप क्या करोगे, उसमें ऊपर से स्पैचुला से आप उसमें थोड़ा सा कंपाउंड गिराओगे, जिस भी कंपाउंड के आप स्ट्रेंथ चेक करना चाह रहे हैं, मतलब नेचर चेक करना चाह रहे हैं, उस कंपाउंड को आप देखोगे तो अगर जैसे ही कंपाउंड गिराओगे तो क्या होता है, CO2 के बबल्स तेजी से ऊपर भागने लगते हैं, क्योंकि वहाँ CO2 जहां जहां वो जाएगा, कंपाउंड जहां जहां सॉल्यूशन में हर जगह आपका क्या है, प्रेजेंट है।
बाइकार्बोनेट प्रेजेंट है। तो जैसे जैसे वो नीचे जाता जाएगा वैसे वैसे उसकी रिएक्शन होती रहेगी और वहाँ से CO2 के बबल्स तेज़ी से क्या होंगे, निकलने लग जाएँगे।
यस सर
तो CO2 के बबल्स वहाँ पे तेज़ी से निकलते हैं। तो इससे हम बता देते हैं कि ये जो कंपाउंड है वो कैसा है बताओ, एसिडिक नेचर का है। ठीक है,
ठीक है सर।
ठीक है, इसी टेस्ट को हम लोग बाइकार्बोनेट टेस्ट कहते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट या सिंपल बाइकार्बोनेट टेस्ट। तो आपको अब ये पता चल गया कि कौन-कौन से एसिड हैं जो बाइकार्बोनेट टेस्ट देंगे। भाई वो सारे एसिड जो आपके ज्यादा स्ट्रॉन्गर होंगे किससे, सोडियम सॉरी कार्बोनिक एसिड से, वो सबके सब बाइकार्बोनेट टेस्ट देंगे।
कार्बोनिक acid
ठीक है ना। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं चाहे ये पॉइंट, कौन से एसिड्स होंगे जो बाइकार्बोनेट टेस्ट देंगे। So acids those are stronger than carbonic acid can release or produce CO2 gas. कहां से? From NaHCO3 solution. ठीक है, एक क्वेश्चन लिख लीजिए इसमें, किस तरह से क्वेश्चन पूछता है वो कहता है देखो आप सेलेक्ट करो, सेलेक्ट द मॉलिक्यूल्स और species those can produce CO2 gas from aqueous solution of sodium bicarbonate. ठीक है, मान लो आपके पास ऑप्शन में है, ऑप्शन ए है पिक्रिक एसिड। अब आपको अभी अभी हमने बताया कि picric acid is more acidic than benzoic acid
yes sir.
और benzoic acid is more acidic than carbonic acid, तो ऑब्वियसली ये तो करेगा ही करेगा।
हम्म।
बी है आपका बेंजोइक एसिड, ये भी ज्यादा होता है। सी आपका है मेटानाइट्रोफिनॉल, मेटानाइट्रोफिनॉल। डी है आपका ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ई है आपका एसिटिलीन, तो बताइए, एफ है मान लो आपसे हमने कहा अमोनिया, तो कौन करेगा कौन नहीं करेगा, सिलेक्ट करो। पिक्रिक एसिड करेगा, ज्यादा एसिडिक है।
Yes sir.
Yes sir.
बेंजोइक एसिड भी करेगा, ये भी ज्यादा एसिडिक है। अब देखो मेटानाइट्रो ऑर्थोनाइट्रो, हमने आपको बताया था metanitro are weaker, metanitrophenol क्या होते हैं, वीक होते हैं। सिंपल फिनॉल और मेटानाइट्रोफिनॉल अभी हमने बताया लास्ट में। देखो जो मेटानाइट्रोफिनॉल है और आपका सिंपल फिनॉल है, they are less acidic than carbonic acid, देख सकते हैं, ठीक है ना।
Yes sir तो सर नहीं करेगा सर।
तो ये नहीं करेगा, लेकिन अगर ऑर्थो या पैरानाइट्रोफिनॉल होगा तो वो करेगा।
वो कर लेंगे सर।
इसीलिए मैं आपको इस पे जोर दे रहा था कि ये आपको याद करना है, रखना है। तो फिनॉल या मेटानाइट्रोफिनॉल ये तो कार्बोनिक एसिड से वीक एसिडिक होते हैं, लेकिन अगर अदर नाइट्रोफिनॉल जो अभी आएँगे ऑर्थो पैरा या एक से ज्यादा नाइट्रो ग्रुप, वो हमेशा आपके क्या होंगे, इससे ज्यादा एसिडिक होंगे, तो CO2 को रिलीज करेंगे। ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए मैं इस पर जोर दे रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है, याद रखिएगा इस पॉइंट को।
Yes sir.
ठीक है सर।
तो यहाँ पे आपका क्या होगा बताओ, मेटानाइट्रोफिनॉल तो नहीं देगा, लेकिन ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल दे देगा।
ऑर्थो। यस।
अब एसिटिलीन और अमोनिया तो ये तो घटिया ही हैं, कार्बोनिक एसिड से तो ये सब घटिया होते हैं, ठीक है। इस तरह से आपका आता है। तो दीज आर द, मतलब इस तरह के क्वेश्चंस आपके आएँगे एसिड बेस स्ट्रेंथ में, ठीक है। प्रोटिक, पॉली मतलब मैनी होता है, प्रोटिक मतलब प्रोटॉन वाला एसिड, ठीक है। So acid with more than one ionizable H plus, acid with more than one ionizable H plus, मतलब ऐसा एसिड जिसमें एक से ज्यादा H plus होते हैं, वो आपका पॉलीप्रोटिक एसिड कहलाता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल है आपके पास लाइक H2SO4, तो ये तो पॉलीप्रोटिक हो गया ना, क्योंकि इसमें दो H प्लस रिलीज होंगे।
Yes sir.
पहला H प्लस आपका आएगा K1, जब पहला H प्लस का डिसोसिएशन होगा तो क्या आएगा बताओ, Ka1 H plus plus H S O four minus. जब H S O four minus से दूसरा H प्लस निकलेगा तो हम यह कहेंगे Ka2 H plus plus S O four two minus. अब ये तो आपको पता होगा कि Ka1 is greater than Ka2, ये पॉइंट तो आपने पढ़ा है।
हाँ ना बोलो, ठीक है ना?
Yes sir.
हाँ। तो मतलब ये है कि जब भी आपका कोई एसिड है, पॉलीप्रोटिक एसिड होता है, तो H प्लस जब ब्रेक होते हैं वहाँ से, तो पहला H प्लस इजीली निकलता है, दूसरा H प्लस निकलने में थोड़ी कठिनाई आती है, तीसरा और कठिनाई होगा। मतलब पॉलीप्रोटिक एसिड्स के लिए पहला H प्लस बहुत इजीली आयनाइज होता है एज कंपेयर टू दूसरे के। रीजन क्या है देखो, यहाँ पे से जब H प्लस निकल रहा है तो ये न्यूट्रल स्पीसीज है, दिस इज न्यूट्रल।
Yes sir.
देखो आपने नहीं पढ़ा कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे जो पढ़ा रहा है उसको समझो, क्या वो चीज समझ में आ रही कि नहीं। तो ये आपका न्यूट्रल है,
यस सर.
यहां से H प्लस निकलेगा। अब ये है देखो एनायनिक, आप ये बताओ आप एनायनिक स्पीसीज से H प्लस को दूर करने की बात कर रहे हो, तो ये तो अट्रैक्शन शो करेगा ना,
यस सर.
तो यहाँ से H प्लस निकलना थोड़ा सा क्या हो जाएगा, टफ हो जाएगा, कठिन हो जाएगा।
कठिन हो जाएगा। यस।
यहाँ न्यूट्रल था तो यहाँ से निकलना उतना कठिन नहीं है जितना निकलना यहाँ पे कठिन है। तो जितना ज्यादा एनायन आते जाएँगे उतना ज्यादा टफ होता जाएगा वहाँ से H प्लस को निकालना। तो पहला H प्लस निकलेगा आसान से, फिर दूसरा थोड़ी डिफिकल्टी से, तीसरा और ज्यादा डिफिकल्टी से, क्योंकि आयनिक चार्ज जो है वो नेगेटिव चार्ज जो है वो बढ़ता जाएगा, तो अट्रैक्शन जो H प्लस का वहाँ पे बढ़ेगा तो वहाँ से दूर जाने की टेंडेंसी उसकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, आयनाइज होने की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, जैसे अगर हम बात कहें कि आपके पास जब भी आएगा तो मतलब जनरल पॉइंट क्या हो जाएगा फॉर पॉलीप्रोटिक एसिड्स के लिए जो आएगा वो पॉइंट आपका आ जाएगा कि K A one is greater than K A two which is greater than K A three which is greater than like जितने भी आएँगे सब जितने भी होंगे उसके हिसाब से आता जाएगा। ओके, तो पहला H प्लस निकला तो पहला H प्लस निकलना आसान है, दूसरा और कठिन, तीसरा और कठिन, क्योंकि जिस हिसाब से आप निकालोगे उस पर एनायनिक एनायन आ जाएगा तो दूसरे से H प्लस निकालना थोड़ा सा आपके लिए क्या हो जाएगा, टफ हो जाएगा।
ठीक है सर।
क्लियर है क्या ये पॉइंट? ठीक है, तो मतलब हम एसिडिक स्ट्रेंथ की अगर बात करें, एसिडिक स्ट्रेंथ, तो भाई बात तो वही है ना कि आ, अगर H2S है, इससे आप एक H प्लस निकालोगे, H2S और H2S minus, sorry HS minus में, बताओ एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा किसकी होगी, पहले वाले की,
यस सर.
ये वाले की
Yes sir पहले के।
पहले की ज्यादा हो जाएगी एज कंपेयर टू दूसरे की, क्योंकि यहाँ से, हाँ यहाँ से H प्लस निकालना टफ हो जाएगा।
एनायनिक नहीं है सर, न्यूट्रल है।